Hello students, welcome back to Hindi mirror channel. सभी स्टूडेंट्स का हिंदी मिरर पर फिर से स्वागत है। अभी का जो हम आपके लिए कंटेंट लेकर आए हैं, तो आपके जो अगर आप UTTRAKHAND OPEN UNIVERSITY से संबंधित स्टूडेंट्स हैं तो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी निकल कर आई है। और ये नोटिफिकेशन जो है अभी जारी हुआ है यूनिवर्सिटी की तरफ से। तो आपको बता देते हैं कि जो स्टूडेंट्स ने अभी इसी साल अपनी पीएचडी या फिर अपना ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है, बहुत सारी क्लासेज हैं जो मास्टर क्लासेज हैं, उनकी डिग्री मिलेगी। और यहाँ पर दीक्षांत समारोह मनाया जा रहा है 11 जनवरी को और इसके लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया चल रही है। तो उसके बारे में हम आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आए हैं। अगर आप भी इसमें शामिल होना चाहते हैं तो सभी स्टूडेंट्स इसमें शामिल हो सकते हैं जो UTTRAKHAND OPEN UNIVERSITY से जुड़े हुए हैं। और ये सातवां यानी कि सेवन्थ कन्वोकेशन प्रोग्राम है। कन्वोकेशन इंग्लिश में और हिंदी में इसको सप्तम दीक्षांत समारोह बोला गया है और यह जनवरी 11 जनवरी को होगा। उससे पहले आपको ऑनलाइन अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा। चलिए संपूर्ण जानकारी आपको बताते हैं, तो बने रहिए हिंदी मिरर के साथ। वीडियो शुरू हो चुकी है और वीडियो शुरू होने से पहले ही आपको जो महत्वपूर्ण जानकारी है, अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन हिट नहीं किया तो कर दीजिए, क्योंकि जब आप हमसे जुड़ेंगे तभी आपको तीनों यूनिवर्सिटी श्रीदेव सुमन उत्तराखंड, साथ में UTTRAKHAND OPEN UNIVERSITY और श्रीदेव सुमन यूनिवर्सिटी और एच एन बी यूनिवर्सिटी से संबंधित संपूर्ण जानकारी आपको मिलती है। तो लाइक तो बनता है और शेयर कर दीजिए स्टूडेंट्स को सभी को, क्योंकि इन्होंने एक टारगेट रखा है कि 300 जब इनके स्टूडेंट हो जाएंगे, 300 मीन्स जितने भी UTTRAKHAND OPEN UNIVERSITY के स्टूडेंट्स हैं तो उसमें से 300 जब स्टूडेंट्स हो जाएंगे, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जितने स्टूडेंट्स का हो जाएगा तो फिर ये अपने आप से ही ऑफ हो जाएगा। तो अगर आपको करना है तो थोड़ा जल्दी कीजिएगा अपना रजिस्ट्रेशन। चलिए आपको बता देते हैं किस प्रकार से आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना है। चलिए आपको दिखाई दे रहा होगा ई कन्वोकेशन टर्म, यहाँ पर सप्तम दीक्षांत समारोह जो कि 11 जनवरी को होना है, इसके बारे में UTTRAKHAND OPEN UNIVERSITY ने आपके लिए संपूर्ण जानकारी दी है। यहाँ पर सूचना है और इसके निर्देश हैं। पहला निर्देश इन्होंने दिया है, उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय हल्द्वानी का सप्तम दीक्षांत समारोह दिनांक 11 जनवरी बुधवार 2023 को प्रस्तावित है। दीक्षांत समारोह उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय हल्द्वानी में आयोजित किया जा रहा है। तो फर्स्ट पॉइंट तो आप ये नोट कर लीजिए कि ये 11 जनवरी को होना है बुधवार को, और इसका जो जगह इन्होंने यानी कि जो वेन्यू है वो रहेगा उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय हल्द्वानी। अब आते हैं सेकंड पॉइंट पर। सेकंड पॉइंट इन्होंने डाल दिया है कि इस वर्ष कोविड नाइन्टीन से उत्पन्न असाधारण परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए सप्तम दीक्षांत समारोह में सीमित संख्या में विद्यार्थियों के प्रवेश की अनुमति प्रदान की जा रही है। केवल पदक विजेताओं और पंजीकृत विद्यार्थियों को समारोह में भागीदारी करने हेतु निर्गत किया जा रहा है।
शेष विद्यार्थियों को आभासी वर्चुअल माध्यम से दीक्षांत समारोह में जुड़ने की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप पंजीकृत हो जाते हैं और आप पदक विजेता हैं तो आप दोनों ही इसमें कैपेबल होंगे जाने के लिए। बाकी जो विद्यार्थी हैं अगर वो अपना रजिस्ट्रेशन करा देते हैं तो उनको वर्चुअल यानी कि ऑनलाइन ये सुविधा उपलब्ध करा दी जाएगी। नेक्स्ट पॉइंट इन्होंने डाला है कि आपका जो दीक्षांत समारोह में भाग लेने विद्यार्थी समारोह स्थल में कार्यक्रम आरंभ होने से एक घंटा पहले आकर अपना जो स्थान है वह निर्धारित करेंगे। निर्धारित समय के बाद आने पर समारोह स्थल में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। जो आपको टाइमिंग दिया गया है उसी टाइम आपको पहुंचना होगा। अगर उसके बाद आप पहुंचते हैं तो आपको एंट्री नहीं मिलेगी। और जितने भी प्रोटोकॉल हैं कोविड से संबंधित उन सभी का आपको पालन करना होगा। जैसे कि आप सैनिटाइज़र लेके जाएं, मास्क हो आपका, ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी होंगी। नेक्स्ट पॉइंट इन्होंने डाला है कि दीक्षांत समारोह में प्रवेश हेतु आमंत्रित विद्यार्थियों को द्वार प्रवेश पत्र, कोविड वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट एवं पहचान पत्र। पहचान पत्र में आप कोई भी एक सर्टिफिकेट लेकर जा सकते हैं, चाहे आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है, चाहे आपके पास आधार है, मतदान है, विश्वविद्यालय पहचान का पत्र है, साथ में रखना अनिवार्य होगा। इसमें से कोई भी एक आप सर्टिफिकेट लेकर जा सकते हैं। और दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी होंगी, वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट भी आपको लेके जाना होगा और प्रवेश पत्र यानी कि जो आपका जो अब आप रजिस्ट्रेशन कराएंगे तो वहाँ पर आपको एक प्रवेश पत्र मिलेगा, तब आप उसको भी दिखा सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं और इन्होंने क्या पॉइंट रखा है। आगे रखा है इन्होंने कि जो आपका प्रवेश द्वार पत्र ऑनलाइन पंजीकरण सफल होने के बाद, जो कि मैंने अभी आपको बता दिया है कि एप्लीकेशन स्टेटस लिंक से लिया जा सकता है। प्रवेश द्वार पत्र दिखाने पर ही समारोह स्थल में आपको अनुमति दी जाएगी, क्योंकि आपके पास प्रूफ होगा कि आपने रजिस्ट्रेशन कराया है। चलते हैं अगले पॉइंट पर। अगला पॉइंट इन्होंने रखा है कि दीक्षांत समारोह में भाग लेने के लिए ऑनलाइन पंजीकरण प्रक्रिया 5 जनवरी यानी कि आज से शुरू हो चुकी है। पहले आओ पहले पाओ के आधार पर केवल 300 विद्यार्थियों का रजिस्ट्रेशन होगा। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि 300 से ज़्यादा ये स्टूडेंट्स नहीं लेंगे और 300 विद्यार्थियों का रजिस्ट्रेशन होने के उपरांत यानी कि जैसे ही 300 स्टूडेंट्स का रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, लिंक स्वयं ही बंद हो जाएगा, जो लिंक यहाँ पर दिया गया है। चलते हैं अगले पॉइंट पर आपके। अब देखिए ये रहा सिक्स पॉइंट। सिक्स पॉइंट में इन्होंने दिया है कि दीक्षांत समारोह में पंजीकरण केवल उन्हीं विद्यार्थियों का अनुमन्य होगा जिन्होंने दिसंबर 2021 व जून 2022 में उपाधि परीक्षा उत्तीर्ण की है।
ध्यान से सुन लीजिएगा इस पॉइंट को। अगर आप दिसंबर के बैच के स्टूडेंट हैं और आपका कंप्लीट हुआ है दिसंबर में और अगर आपका जून में ही कंप्लीट हुआ है तो आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। नेक्स्ट इन्होंने दिया है कि सप्तम दीक्षांत समारोह में 21-22 के उत्तीर्ण हुए स्नातक, स्नातकोत्तर स्नातकोत्तर डिप्लोमा एवं पीएचडी विद्यार्थियों को ही उपाधि प्रदान की जाएगी। चलिए आगे देख लेते हैं। दीक्षांत समारोह दो परिधान हेतु। परिधान आप समझ गए होंगे कि जब दीक्षांत समारोह होता है तो आपने देखा भी होगा कि वहाँ पर एक ड्रेस होती है चोंगा टाइप में और फिर उसके ऊपर एक कैप होती है, हाथ में डिग्री होती है, तो वो इस तरह की वहाँ पर ड्रेस आपको मिलेगी, यानी कि परिधान मिलेगा। तो अलग से काउंटर खुला रहेगा, उसमें परिधान हेतु 500 आपको राशि वहाँ पर जमा करनी होगी जब आपको वो ड्रेस मिलेगी। कई बार ऐसा होता है कि वो ड्रेस लेकर स्टूडेंट जो है घर चले जाते हैं, तो कहीं ना कहीं इस चीज़ को देखते हुए उन्होंने विद्यार्थी को एक दिन पहले दिनांक 10 जनवरी को 2023 को आकर परिधान लेने के लिए बोला है। अगर आप अटेंड करने जा रहे हैं तो आप 10 तारीख में जाकर अपना ड्रेस यानी कि परिधान वहाँ से ले सकते हैं 500 जमा करने के बाद। अब इसमें आगे भी एक प्रोसीजर उन्होंने डाल दिया है कि दीक्षांत समारोह संपन्न होने के उपरांत आप उसी काउंटर पर फिर से जाएंगे जब आपका जहाँ जब आपकी डिग्री आपको मिल जाएगी, आपकी उपाधि आपको मिल जाएगी, तो वहाँ पर जब आप वो ड्रेस यानी कि परिधान जमा कर देंगे तो वहाँ पर सेवा शुल्क काटा जाएगा टू हंड्रेड रुपीज़ ओनली और उसके बाद थ्री हंड्रेड आपके रिटर्न हो जाएंगे। तो इस प्रकार से सिर्फ फाइव हंड्रेड का आपका खर्चा आना है, थ्री हंड्रेड रजिस्ट्रेशन और दो सौ रुपये आपके परिधान के। नेक्स्ट इन्होंने डाला है कि दीक्षांत समारोह में भाग लेने वाले सभी विद्यार्थी विश्वविद्यालय द्वारा जारी किए गए दिशा निर्देश का पालन जरूर करें, अति आवश्यक है। दीक्षांत समारोह में मोबाइल प्रयोग निषेध रहेगा, यानी कि वहाँ पर आप मोबाइल का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। लास्ट पॉइंट इन्होंने डाला है, दीक्षांत समारोह में पंजीकरण इत्यादि हेतु अतिरिक्त जानकारी के लिए आप दूरभाष यानी कि वहाँ पर उनको फ़ोन करके पता कर सकते हैं। ईमेल आईडी इनकी ये रही, आकांक्षा रावत हैं ये, और इनका ये नंबर है। और ये आपका जो है अगर आपको मेल से भी कोई बात करनी है तो आप कर सकते हैं, और रजिस्ट्रेशन में भी अगर आपको कोई परेशानी है तो पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में, हिंदी मिरर आपकी पूरी तरह से हेल्प करेगा। और अगर आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है तो प्रोसेस ये दे रखा है, आप यहाँ पर एग्री करेंगे और प्रोसेस आपका शुरू हो जाएगा, आप रजिस्ट्रेशन अपना कर सकते हैं। तो मुझे लगता है सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ये वीडियो थी। तो हो सकता है आप जो देख रहे हैं तो आपके साथ साथ और किसी के लिए भी हो सकती है, तो शेयर तो कर ही दीजिए, लाइक तो बनता है कर दीजिए शेयर उन स्टूडेंट्स के लिए। अगर आपके लिए नहीं है तो हो सकता है आपके शेयर करने से किसी ने किसी को बड़ी इच्छा हो कि दीक्षांत समारोह में हमें भाग लेना है तो वो वहाँ पर जा सकते हैं आपके एक शेयर करने से। तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में अगर आपको रजिस्ट्रेशन करना है और आपको कोई दिक्कत आती है तो ज़रूर बताइएगा, हिंदी मिरर की तरफ से हेल्प की जाएगी। और हिंदी मिरर से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन हिट कर दीजिए और शेयर कर दीजिए।